और हम लोग पूरे वर्ष के Current Affairs को अब यहाँ से कवर करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि आप सभी जानते हैं Current Affairs की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है किसी भी एग्जाम्स में। और हम लोग अब ro aro प्री 2023 11 फरवरी 2024 को होने वाला एग्जाम और PCS प्री 2024 जो 17 मार्च को प्रस्तावित है, उन सभी के अलावा जो भी एग्जाम्स हो रहे हैं उन सब के लिए लेकर हम लोग करंट लगभग दो बारी पूरा कंप्लीट करेंगे और एक वर्ष का Current Affairs अभी हम लोग करने का प्रयास करेंगे। जनवरी 2023 से लेकर दिसंबर 2023 तक का पूरा complete current affairs, important current affairs हम लोग देखेंगे। अच्छा, एक बात और होती है, अभी आपने देखा कि हाल ही में उत्तराखंड और एमपी के कल पेपर हुए, खासतौर से उत्तराखंड PCS आरओ वाला, आरओ का जो बहुत अच्छा Current Affairs पूछा गया है और आ, सरल ज़रूर है, लेकिन वो वही Current Affairs है जो आप अगर बार बार रिवाइज करते रहेंगे तो करते रहेंगे। आरओ और PCS प्री यूपी में Current Affairs की बहुत बड़ी भूमिका है। आप ये मान के चलिए कि PCS में लगभग 30 प्लस क्वेश्चन Current Affairs के मिलते हैं, तो आरओ 25 प्लस मिलेंगे मिलेंगे, PCS में 30 प्लस क्वेश्चन मिलते मिलते हैं। तो कहीं ना कहीं आपके प्री निकालने में हार या जीत में जो अंतर आता है वो कहीं ना कहीं Current Affairs का ही आता है। और कोई बुक आप मार्केट से लाते हैं तो उस पूरी बुक में क्या इंपॉर्टेंट है ये पढ़ना बड़ा दुरूह होता है, बार बार आप उस बुक को पढ़ नहीं पाते। तो खैर, इसी के लिए मैं आपको पूरे वर्ष का Current Affairs कराने जा रहा हूँ। आरओ और PCS के लिए बहुत ही रामबाण, बहुत ही महत्वपूर्ण ब्रह्मास्त्र सीरीज है, इंपॉर्टेंट Current Affairs. आइए हम लोग जुड़ते हैं, इसको आप बस बार बार सुनते रहेंगे तो आपके लिए अति लाभदायक होगा। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना भूलिए। चलिए आइए देखते हैं, पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं हम लोग। भारत की पहली सेमी हाई स्पीड क्षेत्रीय रेल सेवा रैपिडिक्स का नाम क्या रखा गया है? तो जो भारत की पहली सेमी हाई स्पीड क्षेत्रीय रेल सेवा उसका नाम क्या रखा गया है? नमो भारत। क्या रखा गया है? नमो भारत। भारत के किस महिला थाना को अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन आईएसओ 9000 2015 प्रमाण से प्रमाणित किया गया है? तो किस महिला थाना को? भोपाल, मध्य प्रदेश को। पश्चिम बंगाल का ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया है? सौरभ चंडीदास गांगुली, सौरभ गांगुली को। माउंट एवरेस्ट के सामने 21,500 फीट की ऊंचाई से स्काई डाइविंग करने वाली पहली महिला कौन बनी है? कौन बनी है? शीतल महाजन। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन। माउंट एवरेस्ट के सामने से 21,500 फीट की ऊंचाई से स्काई डाइविंग करने वाली पहली महिला कौन बनी है? शीतल महाजन। भारतीय रेलवे ने किस वर्ष तक वेटिंग टिकट को खत्म कर कंफर्म टिकट देने का लक्ष्य निर्धारित किया है? 2027 के बाद, यानी कि आपको कंफर्म टिकट मिलेगी, वेटिंग टिकट का काम खत्म हो जाएगा। भारत के पहले rural so sorry solar roof cycling track health way का उद्घाटन कहां पर किया गया है? पहले solar roof cycling track health way का उद्घाटन हैदराबाद में। कहां पर? हैदराबाद में। जिस जिस पर मैं टिक करता जा रहा हूं वो समझिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता जा रहा है, उसको आप चाहें तो बार बार लिख भी सकते हैं, रट सकते हैं।
नेक्स्ट है, बिहार का चौथा कृषि रोड मैप राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने औपचारिक रूप से कब लॉन्च किया? 18 अक्टूबर 2023 को। उत्तर प्रदेश सरकार ने किस पशु को राज्य जलीय पशु घोषित किया? यूपी स्टेट ने, यूपी स्पेशल बहुत काम करेगा, गंगा डॉल्फिन, गंगा डॉल्फिन को। भारत का पहला राज्य कौन बना जिसके सभी जिलों में हॉल मार्किंग केंद्र है? केरल। किस राज्य सरकार ने अमूर बाज पक्षी की पहली जनगणना करने का निर्णय लिया? मणिपुर। किसने? मणिपुर। अमूर बाज पक्षी। भारत के किस नगर निगम ने स्वच्छता ट्रेन की पहल शुरू की? अहमदाबाद। भारत का पहला three D printed post office कहाँ खोला गया? बंगलुरु, कर्नाटक। पहला three D printed post office Bengaluru, Karnataka में खोला गया। विश्व के पहले थ्री डी मुद्रित मंदिर का अनावरण कहाँ किया गया? तो विश्व के पहले थ्री डी मुद्रित मंदिर सिद्दीपेट जिला तेलंगाना। सिद्दीपेट, देखिए याद रखिए, कंफ्यूजन मत करिएगा। Three D printed post office वो है बंगलुरु कर्नाटक में, जबकि थ्री डी मुद्रित मंदिर कहाँ पर अनावरण किया गया? सिद्दीपेट तेलंगाना में। नेक्स्ट, नोकिया किस शहर में अपनी तरह की पहली सिक्स जी लैब लॉन्च की? बंगलुरु में। कहाँ पर? बंगलुरु में। गुजरात सरकार ने अपना स्टेट फिश राज्य मछली किसे घोषित किया? स्टेट फिश घोल मछली को। किसे? घोल मछली को। किसे घोषित किया? घोल मछली को। नेक्स्ट है, यूनेस्को की क्रिएटिव शहरों की सूची में भारत के किन दो शहरों को शामिल किया गया है? बहुत महत्वपूर्ण, कोझिकोड और ग्वालियर। कोझिकोड साहित्य के लिए, लिटरेचर के लिए और ग्वालियर संगीत के लिए। यूनेस्को की क्रिएटिव शहरों की सूची में जो दो नए शहर शामिल किए गए हैं, कोझिकोड केरल साहित्य के लिए, ग्वालियर एमपी संगीत के लिए। किस राज्य सरकार ने अपने राज्य को पूरी तरह नशा मुक्त बनाने के लिए मिशन होप इनिशिएटिव शुरू किया है? मिशन होप इनिशिएटिव किसके लिए शुरू किया गया है? नशा मुक्त बनाने के लिए। किस राज्य सरकार द्वारा? पंजाब द्वारा। पंजाब द्वारा। किस शहर में दिव्यांगजनों के लिए देश के पहले उच्च तकनीक खेल प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन किया गया है? ग्वालियर एमपी। भारत की सबसे बड़ी पंप भंडारण परियोजना का उद्घाटन कहाँ किया गया? नीमच एमपी। हाल ही में किस राज्य के पहले मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन किया गया? नागालैंड। नागालैंड। भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त सीआईसी कौन बने? हीरालाल समारिया। हीरालाल समारिया वर्तमान के देश के नए सीआईसी हो गए, चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन। मुख्य भारत के प्रथम मुख्य दलित सूचना आयुक्त कौन बने? हीरालाल समारिया। हीरालाल समारिया। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं अगला। सीमा सड़क संगठन दुनिया का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई क्षेत्र कहाँ बना रहा है? न्योमा लद्दाख में। कहाँ बना रहा है? न्योमा लद्दाख में। किस राज्य को भारत की पहली orange Vande Bharat express train मिली? ऑरेंज, केरल। भारत सरकार ने शिक्षा से उद्यमिता पहल के लिए किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? मेटा।
किस राज्य में भारत की पहली गोरिल्ला ग्लास फैक्ट्री स्थापित की जाएगी? तेलंगाना। तेलंगाना। मालवीय मिशन शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम किस संगठन की एक पहल है? मालवीय मिशन शिक्षक ट्रेनिंग प्रोग्राम विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी द्वारा शुरू किया गया है। किस शहर में देश के पहले भूमिगत बिजली ट्रांसफार्मर का उद्घाटन किया गया? बंगलुरु। किस राज्य ने अपनी तरह का पहला बोलियों का शब्दकोश तैयार किया? यूपी। पूर्वोत्तर राज्यों में आधार आधारित जन्म पंजीकरण शुरू कराने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? नागालैंड। भारतीय सेना के पैरा स्पेशल फोर्सेज में शामिल होने वाली पहली महिला सर्जन कौन बनी है? मेजर डॉक्टर पायल छाबड़ा। स्कूलों में अपने साथियों से पढ़ने में बिछड़ रहे बच्चों के लिए किस राज्य सरकार ने मिशन दक्ष कार्यक्रम शुरू किया है? बिहार। बिहार। आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्रों को अब किस नाम से जाया जा, जाना जाएगा? आयुष्मान आरोग्य मंदिर। हल्के लड़ाकू विमान तेजस से उड़ान भरने वाले भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन बने? माननीय नरेंद्र मोदी जी। तेजस से उड़ान भरने वाले भारत के पहले पीएम नरेंद्र मोदी जी। भारत का पहला घरेलू उत्पादित रेफरेंस फ्यूल किस कंपनी द्वारा विकसित किया गया है? Indian Oil Corporation Limited. Uttar Pradesh सरकार ने 25 नवंबर को किनकी जयंती पर मांस रहित दिवस घोषित किया? यूपी स्पेशल बहुत महत्वपूर्ण। टीएल वासवानी, टीएल वासवानी की जयंती पर 25 नवंबर को मांस रहित दिवस घोषित किया है। रट लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए कुछ इंटरनेशनल देख लेते हैं। वो नाइलर। किस कंपनी ने विश्व का पहला एआई एकीकृत क्रिप्टो वॉलेट पेश किया है? रेस्पेयर एआई। कौन सा भारतीय हवाई अड्डा फंसे हुए विमानों की मदद के लिए डिसेबल्ड एयरक्राफ्ट रिकवरी किट चालू करने वाला एशिया का पहला हवाई अड्डा बन गया है? छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा मुंबई। किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति को अक्टूबर 2023 में जेएनयू जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय द्वारा मानद डॉक्टरेट उपाधि से सम्मानित किया गया? कहाँ की राष्ट्रपति थी पहली? तंजानिया। तंजानिया की जो पहली महिला राष्ट्रपति, उनको जेएनयू द्वारा मानद डॉक्टरेट की उपाधि प्रदान की गई है। उत्तरी अमेरिका का पहला गांधी संग्रहालय कहाँ खोला गया? ह्यूस्टन शहर अमेरिका में। कहाँ पर? Houston city America. दुनिया का सबसे बड़ा दो गीगावाट का सौर विद्युत संयंत्र का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? संयुक्त अरब अमीरात यूएई में। दुनिया का सबसे बड़ा सौर विद्युत संयंत्र का उद्घाटन कहाँ पर हुआ? यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। कितने वाट का है? दो गीगावाट का है। कितने गीगावाट का है? दो गीगावाट का है। चलिए नेक्स्ट है, किस देश ने भारत में अपना दूतावास स्थायी रूप से बंद करने की घोषणा की अभी हाल ही में? तो अफगानिस्तान ने। किसने? अफगानिस्तान ने। नवंबर 2023 में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पचानवा नाइन्टी फाइव नंबर का मेंबर कौन बना? चिली।
कोलिंस डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर 2023 किसे घोषित किया? तो एआई को। किसको घोषित किया? एआई को। भारत के बाहर पहला आईआईटी कैंपस कहाँ खोला गया? जंजीबार तंजानिया। जंजीबार तंजानिया में। इनोवेशन श्रेणी के लिए विश्व के सर्वश्रेष्ठ विद्यालय का पुरस्कार रिवरसाइड स्कूल गुजरात को दिया गया। किस देश ने हाईकुन नाम से अपनी पहली स्वदेशी रूप से निर्मित पनडुब्बी लॉन्च की? ताइवान ने हाईकुन। विश्व का सबसे बड़ा वस्त्र कार्यक्रम भारत टेक्स 2024 किस शहर में आयोजित होगा? नई दिल्ली में। विश्व में ग्रेफाइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश वर्तमान में कौन बना? चीन। चीन ग्रेफाइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश बन गया है चीन। विश्व की सबसे पुरानी लकड़ी की संरचना किस देश में खोजी गई? जाम्बिया। किस देश ने पहले अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कानून पर संयुक्त राष्ट्र आयोग दक्षिणी एशिया सम्मेलन की मेजबानी की? भारत। पहला वैश्विक हल्दी सम्मेलन कहाँ आयोजित होगा? हल्दी सम्मेलन मुंबई में। कहाँ पर होगा? मुंबई में। 72 मिस यूनिवर्स का ताज किसको दिया गया? बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स कौन बनी? सोनिस पलासियोस, पलासियोस जी। एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? सोनपुर, बिहार। किस संगठन ने अकेलेपन को एक गंभीर वैश्विक स्वास्थ्य खतरा घोषित किया? डब्ल्यू एच ओ ने। नवंबर 2023 में किस देश ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म टिकटॉक को बैन कर दिया? नेपाल ने। टिकटॉक को बैन कर दिया नेपाल ने। अक्टूबर 2023 में भारत ने किस देश के साथ पहली टू प्लस टू विदेशी और अच्छा वार्ता शुरू की नई दिल्ली में? United Kingdom. इससे पहले भारत अमेरिका के साथ, जापान के साथ, ऑस्ट्रेलिया, रूस के साथ कर चुका है। ये पांचवा देश है यूके जिसके साथ भारत ने टू प्लस टू वार्ता आयोजित की, यूनाइटेड किंगडम। आवारा कुत्तों की नसबंदी करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना? भूटान। इजराइल में युद्ध के कारण फंसे हुए भारतीयों को लाने के लिए भारत सरकार ने किस ऑपरेशन को लॉन्च किया? ऑपरेशन अजय। इजराइल में युद्ध के कारण फंसे हुए भारतीयों को वापस लाने के लिए भारत सरकार ने ऑपरेशन अजय लॉन्च किया। किस कंपनी ने डिजी कवच नामक एक पहल शुरू की जिसका उद्देश्य वित्तीय धोखाधड़ी को रोकना है? गूगल। किस हवाई अड्डे ने दक्षिण एशिया का पहला एयरक्राफ्ट रिकवरी ट्रेनिंग स्कूल स्थापित किया? बंगलुरु अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लिमिटेड। नेक्स्ट है, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने भारत के पहले मानव अंतरिक्ष उड़ान मिशन के क्रू एस्केप सिस्टम का सफलतापूर्वक लॉन्च किया? इसरो। किसने? इसरो। किस कंपनी ने भारत की पहली उपग्रह आधारित गीगा फाइबर सेवा शुरू की है? रिलायंस जियो। किसने? रिलायंस जियो। किस कंपनी ने विश्व की पहली इलेक्ट्रिक एयर टैक्सी तैयार की है? जॉबी एविएशन। भारत और नेपाल के बीच सूर्य किरण सैन्य अभ्यास के सत्रहवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? पिथौरागढ़, उत्तराखंड में। यानी कि भारत और नेपाल के बीच ज्वाइंट जो आर्मी अभ्यास है उसे क्या बोलते हैं? सूर्य किरण सैन्य अभ्यास। वो कहाँ पर हुआ? पिथौरागढ़ के उत्तराखंड में। पिथौरागढ़ के उत्तराखंड में। भारत का पहला एआई संचालित anti drone system Indrajaal launch किया गया। इंद्रजाल, इंद्रजाल लॉन्च किया गया। इसे किस कंपनी द्वारा विकसित किया गया? ग्रेन रोबोटिक्स। किसने विकसित किया है? ग्रेन रोबोटिक्स ने। नेक्स्ट है, भारत किस वर्ष तक चंद्रमा पर अंतरिक्ष यात्री भेजने का लक्ष्य रखा है? किस वर्ष तक? तो 2040 तक भारत चंद्रमा पर अंतरिक्ष यात्री भेजने को टारगेट रखा गया है। ताइवान का पहला घरेलू निर्मित पनडुब्बी का नाम क्या, जिसे हाल ही में अनावरण किया गया? हाइकुन। नेक्स्ट है, किस देश ने दुनिया का सबसे तेज इंटरनेट लॉन्च किया जिसकी स्पीड 1200 जीबी प्रति सेकंड है? चाइना, चीन। सतलज नदी में एक दुर्लभ धातु टेंटलस टेंटलम की खोज किसने की है? आईआईटी रोपड़। किसने भूमि क्षरण और मरुस्थलीकरण पर अपना पहला डेटा डैशबोर्ड लॉन्च करने की घोषणा की? यूएनसीसीडी, संयुक्त राष्ट्र मरुस्थलीकरण रोकथाम अपसे। भारत का चौवनवा टाइगर रिजर्व किसे बनाने की घोषणा हुई? तो जो चौवनवा टाइगर रिजर्व है Veerangana Durgavati tiger reserve MP, Veerangana Veerangana Durgavati tiger reserve Madhya Pradesh. Bharat का पहला तरल नैनो डाई अमोनिया फास्फेट संयंत्र का उद्घाटन कहां पर हुआ? गांधीनगर, बहुत महत्वपूर्ण। भारत का पहला तरल नैनो डाई अमोनिया फास्फेट संयंत्र गांधीनगर में, और देश का चौवनवा टाइगर रिजर्व कहाँ? Veerangana Durgavati tiger reserve MP. केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सीपीसीबी ने देश का सबसे स्वच्छ हवा वाला शहर घोषित किया आइजोल, मिजोरम की कैपिटल आइजोल को। भारत की पहली हरित हाइड्रोजन ईंधन सेल बस कहाँ शुरू की गई? दिल्ली से। पहली हरित हाइड्रोजन ईंधन सेल बस दिल्ली से। भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन संचालित बस को किसने लॉन्च किया? इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने। भारत का पहला वेटलैंड शहर किसे बनाने की घोषणा की गई है? उदयपुर को। किसे? उदयपुर को। उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर किसे बनाया जाएगा? सोलर सिटी पहला कौन बनेगा? अयोध्या, अयोध्या। भारत का पहला हरित ऊर्जा पुरातत्व स्थल कौन सा बना? तट मंदिर तमिलनाडु। सतत अपशिष्ट प्रबंधन के लिए भारत का पहला पॉलीथीन कचरा बैंक शुरू किया गया देहरादून उत्तराखंड में। एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने? कौन बने? मोहम्मद शमी बने। 24 विकेट लिए मोहम्मद शमी, सर्वाधिक विकेट लिए। एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 में सर्वाधिक रन बनाने वाला बल्लेबाज कौन बना? विराट कोहली, सात सौ पैंसठ रन, विराट कोहली सात सौ पैंसठ। ओलंपिक में कितने साल बाद क्रिकेट को शामिल करने की घोषणा की गई है? 128 सालों बाद। वनडे क्रिकेट के इतिहास में 50 शतक जड़ने वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर कौन बने? पहले क्रिकेटर कौन बने? विराट कोहली, विराट कोहली। आईसीसी के हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी? डायना इडुल्जी, डायना इडुल्जी। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के इतिहास में टाइम आउट होने वाले विश्व के पहले प्लेयर एंजेलो मैथ्यूज, श्रीलंका के एंजेलो मैथ्यूज। फीफा विश्व कप 2034 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? सऊदी अरब। कौन करेगा? सऊदी अरब। यानी फीफा वर्ल्ड कप 2023 कहां पर होगा? सऊदी अरब में। नेक्स्ट है, वनडे क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले तेज गेंदबाज कौन बने? शाहीन अफरीदी, शाहीन अफरीदी। वर्ष 2023 के लिए पुरुष विश्व एथलीट ऑफ द ईयर के लिए भारत से किस खिलाड़ी को नामित किया गया? नीरज चोपड़ा को। पंकज अडवाणी नवंबर 2023 में विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप के विजेता बने। ये उनका कौन सा व्यक्तिगत विश्व बिलियर्ड्स खिताब है? छब्बीसवां। कौन सा है? छब्बीसवां।
चौथा एशियन पैरा गेम्स 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते? 111 पदक जीते। एशियन गेम्स 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते? तो एशियन गेम्स में भारत ने कुल 107 पदक जीते। कितने? 107। वनडे क्रिकेट प्रारूप में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले पहुंचने वाले खिलाड़ी कौन बने? शुभमन गिल। किस देश ने पहली बार बास्केटबॉल विश्व कप जीता? जर्मनी, सर्बिया को हराकर। टी ट्वेंटी क्रिकेट में 300 से अधिक स्कोर बनाने वाली विश्व की पहली टीम कौन बनी? नेपाल। अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम के लिए खिलाड़ी के रूप में नामांकित होने वाले पहले एशियाई व्यक्ति कौन बने? लिएंडर पेस। वनडे क्रिकेट में 3000 छक्के लगाने वाली विश्व की पहली टीम कौन बनी? भारत। पहला खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का आयोजन कहाँ होगा? नई दिल्ली में। चर्चा में रहा शब्द स्टॉप क्लॉक नियम किस खेल संबंधित है? स्टॉप क्लॉक नियम क्रिकेट से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट कुछ जो केंद्रीय बजट 2023 के महत्वपूर्ण शब्द थे उनके देख लीजिए। Life L I F E life style for environment से संबंधित है। U I D F urban infrastructure development fund है। गोवर्धन आप जानते हैं galvanising organic bio agro resources धन है। PM Pranam, PM programme for restoration awareness है ना, न्यूरिशमेंट एंड खैर ये बहुत महत्वपूर्ण शब्द इनमें से नहीं आपको बनने वाले हैं, जो आगे देख लेते हैं हम लोग। जो महत्वपूर्ण महोत्सव हैं वो जरूर आपके लिए महत्वपूर्ण होते हैं। चौवनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव गोवा में कहाँ पर हुआ? गोवा में। पुष्कर मेला अजमेर राजस्थान में। एंथूरियम महोत्सव मिजोरम। नुआखाई कृषि महोत्सव उड़ीसा। नुआखाई कृषि महोत्सव उड़ीसा। वसंग वैली कुपवाड़ा जम्मू कश्मीर। पितप्रच मेला गया बिहार। आदि पेरक्कू महोत्सव तमिलनाडु। पुस्तकालय महोत्सव नई दिल्ली। बोनालू त्यौहार हैदराबाद तेलंगाना। बोनालू हैदराबाद तेलंगाना। चर्चिन ग्रेजिंग महोत्सव अरुणाचल प्रदेश। चिखल कालो महोत्सव गोवा। वितस्ता महोत्सव जम्मू कश्मीर। हेमिस महोत्सव लद्दाख। हेमिस महोत्सव लद्दाख। राजा कृषि महोत्सव उड़ीसा। पहला जनजाति खेल महोत्सव भुवनेश्वर। लेवेंडर महोत्सव जम्मू कश्मीर। बिहान मेला को जनजाति द्वारा उड़ीसा। मोल्लम चेनलो फेस्टिवल लद्दाख। माता खीर भवानी मेला जम्मू कश्मीर में। थावे महोत्सव गोपालगंज बिहार में। गज उत्सव काजीरंगा नेशनल पार्क असम। गज उत्सव काजीरंगा नेशनल पार्क असम में। मतुआ धर्म महामेला पश्चिम बंगाल। सियान उनिंग महोत्सव अरुणाचल प्रदेश। भूमचू महोत्सव सिक्किम। राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव नई दिल्ली। काला घोड़ा कला महोत्सव मुंबई। आदि महोत्सव नई दिल्ली। राष्ट्रीय संस्कृत महोत्सव मुंबई। राष्ट्रीय संस्कृत महोत्सव चौदहवां था ये बीकानेर राजस्थान वाला। खजुराहो नृत्य महोत्सव एमपी में। एलोरा अजंता अंतर्राष्ट्रीय महोत्सव महाराष्ट्र। ऑरेंज फेस्टिवल कोहिमा नागालैंड। तोरंगिया उत्सव अरुणाचल प्रदेश। अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव अहमदाबाद में। माघी मेला, मेला माघी, माघ का मेला अलग होता है आपका प्रयागराज में, ये क्या है? मेला माघी पंजाब। विज्ञान साहित्य महोत्सव भोपाल। अवतार महोत्सव राजस्थान। परशुराम कुंड महोत्सव अरुणाचल प्रदेश, कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब।
सात अक्टूबर 2023 को हमास ने ऑपरेशन तूफान अल-अक्सा के तहत इजराइल पर हमला किया। कब? सात अक्टूबर 2023 को इजराइल हमास युद्ध की अगर हम बात करें तो किसके तहत? ऑपरेशन तूफान अल अक्सा के तहत हमला किया। ऑपरेशन आयरन सोवर्स के तहत इजराइल ने जवाबी हमला किया। देखिए दोनों याद रखिए, जो हमास ने हमला किया इजराइल पर उसका नाम था ऑपरेशन तूफान अल अक्सा। बदले में जब इजराइल ने हमला किया तो उसका नाम है ऑपरेशन आयरन सोवर्स। भारत ने इजराइल से नागरिकों को निकालने के लिए ऑपरेशन अजय चलाया। हमास या इस्लामिक प्रतिरोध मूवमेंट जो है आंदोलन की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सत्तासी में। किसने की थी? अहमद यासीन द्वारा गाजा में की गई थी उन्नीस सौ सत्तासी में। कुछ संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य हैं। इजराइल 1948 में स्वतंत्र हुआ और कई युद्ध लड़े। अरब इजराइल युद्ध कब हुआ? 1948 में लड़ा गया। स्वेज नहर संकट उन्नीस सौ छप्पन में आया। छह दिवसीय युद्ध उन्नीस सौ सड़सठ में। ओस्लो समझौता 1993 में दो राज्य समाधान के लिए अब्राहम एकॉर्ड जो आया था अभी, ये इजराइल, यूएई और बहरीन के बीच 2020 में आया था। इजराइल, यूएई और बहरीन के बीच। चलिए, वन संरक्षण संशोधन अधिनियम 2023 अभी हाल ही में पास किया गया। 12 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को या उससे पहले वन उपयोग से गैर वन के परिवर्तित भूमि पर लागू नहीं होगा। यानी 12 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को या उससे पहले जो वन उपयोग से गैर वन में परिवर्तित भूमि उस पर लागू नहीं होगा। अधिनियम में क्या क्या छूट मिली है? रेल लाइन या सार्वजनिक सड़क किनारे वन भूमि, अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं के साथ 100 किमी के भीतर स्थित भूमि, उनको छूट दी गई है। गतिविधियां जैसे चिड़ियाघर, सफारी, इको पर्यटन, सिल्वीकल्चर जैसे केंद्र सरकार द्वारा निर्दिष्ट कोई अन्य उद्देश्य। वामपंथी उग्रवाद प्रभावित जिलों में सार्वजनिक उपयोगिता परियोजनाओं को देखते हुए पाँच हेक्टेयर तक वन भूमि प्रस्तावित है। इसने किसका स्थान लिया है? ये वन अधिनियम संरक्षण 1980 को संशोधित करता है, यानी कि फॉरेस्ट जो आपका कंजर्वेशन एक्ट है उन्नीस नाइनटीन एटी, वन संरक्षण अधिनियम 1980 में संशोधन किया गया है, वन संरक्षण संशोधन अधिनियम 2023। चलिए नेक्स्ट है, भारतीय अंतरिक्ष नीति 2023 जारी की गई। इसका उद्देश्य क्या है? अंतरिक्ष क्षेत्र में निजी कंपनियों के निवेश और भागीदारी को बढ़ावा देना है। भविष्य में वैश्विक अंतरिक्ष अर्थव्यवस्था में हिस्सेदारी को 10% तक बढ़ाने पर ध्यान देना है। ये चार पॉइंट से इकाइयां बनाती है संबंधित। इसरो रिसर्च और इनोवेशन पर फोकस करेगा। I N space ई भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र करेगा। सभी अंतरिक्ष गतिविधियों के प्राधिकरण के लिए एकल सिंगल विंडो, एकल खिड़की एजेंसी के रूप में कार्य करेगा। नेक्स्ट इसी में है point, new space India limited N S I L प्रौद्योगिकियों का व्यवसायीकरण करेगा। अंतरिक्ष विभाग नीति को लागू करेगा। सुरक्षित एवं टिकाऊ अंतरिक्ष संचालन के लिए रूपरेखा स्थापित करेगा। भारत में निजी तौर पर विकसित पहला रॉकेट विक्रम एस है, जिसे मिशन प्रारंभ के तहत लॉन्च किया गया था। इसे स्काई रूट एरोस्पेस द्वारा विकसित किया गया, यानी पहला जो रॉकेट विकसित किया गया भारत में विक्रम एस है। किसने विकसित किया है? स्काई रूट एरोस्पेस, निजी तौर पर विकसित है। किस तरह? निजी तौर पर।
अभी हाल ही में भारत कनाडा संबंध चर्चा में थे कि क्या था? कनाडाई कनाडाई पीएम ने भारत में खालिस्तानी नेता हरदीप सिंह निज्जर की हत्या में शामिल होने का आरोप लगाया। Five Eyes intelligence alliance US, UK, Australia, Canada, New Zealand द्वारा साझा की गई खुफिया जानकारी पर आरोप लगाया गया। फाइव आईज इंटेलिजेंस अलायंस कौन कौन है? USA, UK, Australia, Canada, New Zealand. वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में कनाडा भारत का पैंतीसवां सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार था। कनाडा पैंतीसवां। कनाडा भारत में अट्ठारहवां सबसे बड़ा विदेशी निवेशक है। भारत कनाडा राजनयिक संबंध उन्नीस सौ सैंतालीस में अस्तित्व में आए थे। उन्नीस सौ पचासी में टोरंटो से लंदन जा रही एयर इंडिया की उड़ान संख्या एक सौ बयासी पर सिख अलगाववादियों ने बम विस्फोट किए, जिसमें तीन सौ उनतीस लोग मारे गए थे। दो हज़ार देश में असैन्य परमाणु समझौता और दो हज़ार पंद्रह रणनीतिक साझेदारी पर हस्ताक्षर किए गए थे। नेक्स्ट चर्चा में रहा जो पॉइंट है, जाति आधारित जनगणना, और ये अभी कल जो आपका Uttarakhand R O R O pre हुआ उसमें क्वेश्चन आया भी। बिहार सरकार ने 2 अक्टूबर 2023 को जाति आधारित गणना रिपोर्ट जारी की। इस जनगणना के अनुसार बिहार की रिपोर्ट जनसंख्या कितनी हो गई है? तेरह दशमलव जीरो सात करोड़। यानी कि जात आधारित जनगणना किस राज्य ने करवाई? तो बिहार ने करवाई, ये क्वेश्चन था। इस सर्वे के अनुसार पिछड़ा वर्ग ईबीसी छत्तीस दशमलव एक परसेंट, पिछड़ा वर्ग BC twenty seven point one two, S C nineteen point six five, S T one point six eight और सामान्य वर्ग के पंद्रह दशमलव पाँच दो प्रतिशत लोग हैं। इस सर्वेक्षण के आधार पर बिहार सरकार ने राज्य सरकार की नौकरियों में और शैक्षणिक संस्थानों में वंचित जातियों के लिए कोटा 50 से बढ़ाकर पैंसठ प्रतिशत कर दी है, जिससे राज्य में कुल आरक्षण कितना हो जाएगा? पचहत्तर प्रतिशत हो जाएगा। बिहार सरकार ने कहा यह पूर्ण पैमाने पर जनगणना नहीं है, बल्कि एक सामाजिक सर्वेक्षण है। अनुच्छेद दो सौ छियालीस के तहत जनगणना संघ का विषय होता है। आप जानते हैं सेंसस किसमें? संघ लिस्ट में, संघ सूची में शामिल है, स्टेट लिस्ट में शामिल नहीं, इस बात को याद रखें। आखिरी बार जातीय जनगणना कब हुई थी? 1931 में। पूछ सकते हैं कब हुई थी भारत में, तो एआईसी के रूप में 1931 में आयोजित की गई थी। आज़ादी के बाद 2011 में सामाजिक आर्थिक जाति जनगणना हुई, लेकिन जातिगत जनगणना के आंकड़े अभी तक जारी नहीं किए गए हैं। दूसरा पिछड़ा वर्ग आयोग मंडल आयोग उन्नीस सौ छियासी में गठित, उन्नीस सौ अस्सी में प्रतिवेदन और उन्नीस सौ लागू हुआ था, ने अनुमान लगाया था कि ओबीसी की आबादी कितनी है? 52% है, जो सेकंड मंडल आयोग ने लगाया था। नेक्स्ट है deep ocean mission. Deep ocean mission क्या है? पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय की एक महत्वाकांक्षी पहल है। पांच वर्ष की अवधि के लिए अनुमानित लागत चार हजार सतहत्तर करोड़ रुपए है। उद्देश्य क्या है? हिंद महासागर से पॉली मेलेटनिक न्यूडल पीएमएन निकालना, मानवयुक्त पनडुब्बी वाहन मत्स्य में 6000 में तीन व्यक्तियों को समुद्र में 6000 मीटर की गहराई तक भेजना। कितनी? 6000 मीटर की गहराई तक भेजना है। इसका उद्देश्य क्या रहेगा? गहरे समुद्र में वनस्पतियों और जीवों को जैव सर्वेक्षण होगा। महासागर जलवायु परिवर्तन सलाहकार सेवाओं पर विकास होगा। भारत की पहली राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति जारी की गई है। क्या उद्देश्य है? देश की सुरक्षा उद्देश्यों और इन्हें प्राप्त करने के लिए अपनाए जाने वाले तरीकों की रूपरेखा किस कमेटी ने सिफारिश की है? हुंडा, हुडा समिति की सिफारिशों पर गठित है। सैन्य, आर्थिक और कूटनीतिक मामलों के माध्यम से राष्ट्र के हितों का सुरक्षा करना पाकिस्तान की राष्ट्रीय सुरक्षा नीति दो हज़ार बाईस और छब्बीस का मुकाबला करेगा। नेक्स्ट बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन, नारी शक्ति वंदन अधिनियम 2023 अभी हाल ही में कल जो एग्जाम हुआ उत्तराखंड आर ओ आर उस पर पूछा गया है। ये एक सौ छवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2023 बना है। एक सौ छठवां, वन जीरो सिक्स, बिहार वाले एक सौ छवां बोलेंगे, वन जीरो सिक्स, एक सौ छठवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम क्या है? नारी शक्ति वंदन अधिनियम 2023। विधेयक के उद्देश्य क्या है? ये लोकसभा, राज्य विधानसभा और दिल्ली विधानसभा में महिलाओं के लिए 33% आरक्षण अनिवार्य करता है। कहाँ पर? लोकसभा, राज्य विधानसभा और दिल्ली विधानसभा, राज्यसभा में लागू नहीं होगा। ये मौजूदा एससी और एसटी आरक्षण के भीतर महिलाओं के लिए भी एक तिहाई सीटों को आरक्षित करता है। सीटें क्रमानुसार चक्रानुक्रम आधार पर आरक्षित की जाएंगी। आरक्षण 15 वर्षों के लिए प्रदान किया जाएगा। इसके पश्चात संसद द्वारा निर्मित विधि के माध्यम से इसे आगे जारी रखा जा सकता है। अनुच्छेद 330 ए और 332 ए को जोड़ा गया है। 330 ए और 332 ए, 330 ए में लोकसभा में महिलाओं का आरक्षण हो जाएगा और 332 ए में राज्य विधानसभा महिलाओं का आरक्षण हो जाएगा। अनुच्छेद एक सौ सत्तर तीन और बयासी में संशोधन किया जाएगा। लोकसभा में सिर्फ दो ए I am I am सांसदों ने इसका विरोध किया, चार सौ चौवन सांसदों ने इसका समर्थन किया, राज्यसभा में सर्वसम्मति से पारित हुआ। यानी कि लोकसभा में चार सौ चौवन बनाम दो, चार सौ चौवन लोगों ने समर्थन किया, दो लोगों ने विरोध किया, वो दोनों ए I am के सांसद थे, जबकि राज्यसभा में इसे सर्वसम्मति से पारित किया गया। याद रखें इस बात को, कभी भी इस क्वेश्चन को आपसे पूछ लेंगे। हालांकि एक इसमें जो पॉइंट इन्होंने मिस किया है वो ये है, जो कल अभी उत्तराखंड में आया था, कि ये कौन से अधिनियम, चूंकि किन से विधेयक से आया था, तो एक सौ अट्ठाईसवां संविधान संशोधन विधेयक था। ये कौन सा था? एक सौ अट्ठाईसवां संशोधन विधेयक था। ये क्वेश्चन आया था कि किस नंबर का, तो एक सौ अट्ठाईसवां संशोधन विधेयक था, एक सौ अट्ठाईसवां संशोधन विधेयक था महिलाओं वाला, जो कि एक सौ छठवें के अधिनियम से पास हुआ। एक सौ अट्ठाईसवां संविधान संशोधन विधेयक था और एक सौ छठवां अधिनियम बना है। तो अगर विधेयक पूछेंगे तो एक सौ अट्ठाईसवें नंबर का था और अधिनियम कौन सा बन गया? एक सौ छठवां, याद रखेंगे वन ट्वेंटी एट। ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था कल। चलिए नेक्स्ट, अब हम लोग देख लेते हैं अगला क्वेश्चन, जी ट्वेंटी दिल्ली घोषणा। तो जी ट्वेंटी की पहली बैठक इस बार भारत में हुई थी। इसका आदर्श वाक्य क्या रखा गया था? वसुधैव कुटुंबकम, one earth one family one future. वसुधैव कुटुंबकम, एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य, इसका आदर्श वाक्य रखा गया था। रूस यूक्रेन युद्ध पर कहा गया कि सभी राज्यों को संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अनुसार कार्य करना चाहिए। क्रिप्टो एसेट्स नियामक ढांचे के संयुक्त रोडमैप हुआ। महिला सशक्तिकरण पर कार्य समूह का निर्माण किया गया। ग्लोबल डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर की स्थापना की गई। 2030 तक तीन गुना नवीनीकरणीय ऊर्जा क्षमता स्थापना करना, 2030 तक तीन गुना वर्तमान की। जी ट्वेंटी में पहली बार UNGA seventy five one UNSC सुधार समझौता लाया गया और अफ्रीकी संघ को शामिल किया गया। ये क्वेश्चन भी कल आया है Uttarakhand R O R O pre में कि जी ट्वेंटी में नया मेंबर कौन शामिल हुआ नई दिल्ली में, तो अफ्रीकी यूनियन शामिल किया गया इक्कीसवें मेंबर्स के रूप में। वैश्विक जैव गठबंधन बनाने की घोषणा की गई, वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन। आईएसए के साथ ग्रीन हाइड्रोजन इनोवेशन सेंटर की स्थापना की जाएगी। जी ट्वेंटी की स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में एशियाई वित्तीय संकट के बाद हुई थी, याद रखें। अगला है भारत मध्य एवं यूरोप आर्थिक गलियारा I M E C, I M E C यानी ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट के लिए साझेदारी का हिस्सा है। आईएमसी में rail road ship to rail network शामिल, इसमें दो कॉरिडोर हैं। पूर्वी गलियारा भारत को सऊदी, भारत को अरब की खाड़ी से जोड़ेगा, उत्तरी गलियारा गल्फ को यूरोप से जोड़ेगा। इस कॉरिडोर में बिजली के, बिजली केबल, हाइड्रोजन पाइपलाइन और हाई स्पीड डेटा केबल भी शामिल है। उद्देश्य क्या है? एक व्यापक परिवहन नेटवर्क को बनाना, व्यापार और कनेक्टिविटी सुविधाजनक बनाकर एशिया यूरोप का कनेक्टिविटीकरण करना, क्षेत्रीय आपूर्ति श्रृंखलाओं को सुरक्षित करना। नेक्स्ट है भारत ग्लोबल साउथ और एफ I P I C. सत्रह नवंबर 2023 को भारत ने ग्लोबल साउथ समिट के दूसरे संस्करण की मेजबानी की, जिसमें 125 देशों ने भाग लिया। थीम थी global south together for everyone's growth everyone's trust. Global south शब्द की कोई सख्त भौगोलिक व्याख्या नहीं है या परिभाषा नहीं है। ग्लोबल नॉर्थ और ग्लोबल साउथ को ब्रांड लाइन द्वारा विभाजित किया गया है। वैश्विक दक्षिणी देशों को विकासशील, कम विकसित या अविकसित के रूप में, जो ग्लोबल साउथ देश हैं कौन कौन से विकासशील हैं, कम विकसित हैं, अविकसित देशों के रूप में वर्गीकृत। ग्लोबल साउथ शब्द को उन्नीस सौ उनहत्तर में कार्ल ओग्लेस्बी द्वारा गढ़ा गया था। कब? 1969 में कार्ल ओग्लेस्बी द्वारा। भारत प्रशांत द्वीप सहयोग मंच का तीसरा शिखर सम्मेलन पोर्ट मोरेस्बी पापुआ न्यू गिनी में आयोजित किया गया। भारत और पापुआ न्यू गिनी द्वारा सह अध्यक्षता की गई। विकास के लिए बारह सूत्री फार्मूला तैयार किया गया। सौर ऊर्जा परियोजना के लिए भारत द्वारा समोआ को 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता दी जाएगी। नेक्स्ट है राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति एनएलपी 2022। हाल ही में भारत ने एनएलपी का एक वर्ष पूरा किया, 2022 में आई थी तो एक वर्ष पूरा हो गया। लॉजिस्टिक की लागत को कम करना और 2030 तक वैश्विक बेंचमार्क तक पहुंचना इसका उद्देश्य है। लॉजिस्टिक की लागत को कम करना और 2030 तक वैश्विक बेंचमार्क तक पहुंचना, 2030 तक शीर्ष 25 देशों में आना, कृषि उत्पादों की बर्बादी को रोकना, भौतिक संपत्तियों के गोदामों को मानकीकृत करने का लक्ष्य, सभी लॉजिस्टिक की निगरानी के लिए सिस्टम इंप्रूवमेंट ग्रुप का संगठन किया गया, डेटा संचालित निर्णय समर्थन तंत्र बनाना, एनएलपी की सीएलपी व्यापक लॉजिस्टिक एक्शन प्लान के माध्यम करना, जिसमें आठ कार्य होंगे। वर्तमान में भारत विश्व बैंक लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? अड़तीसवें स्थान पर है। नेक्स्ट है, अभी हाल ही में पीएम विश्वकर्मा योजना बहुत चर्चा में रही थी, याद रखिए।
सत्रह सितंबर को विश्वकर्मा जयंती के अवसर पर प्रधानमंत्री ने पारंपरिक शिल्प और कौशल में लगे श्रमिकों को सरकारी सहायता देने के लिए नई दिल्ली में पीएम विश्वकर्मा योजना शुरू की। कब? सत्रह सितंबर 2023 को नई दिल्ली से पीएम विश्वकर्मा योजना शुरू की गई। सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय इसकी नोडल एजेंसी है और ये एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस से वित्तीय वर्ष दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक ये लागू होगी। इसका प्रारंभिक परिव्यय कितना है? तेरह हजार करोड़ रुपए है और इसमें अट्ठारह पारंपरिक क्षेत्र शामिल है। कितना व्यय है प्रारंभिक? तेरह हजार करोड़ और इसमें एटीन सेक्टर, अठारह पारंपरिक क्षेत्र शामिल। उद्देश्य क्या है? पीएम विश्वकर्मा प्रमाण पत्र और आईडी कार्ड, कौशल उन्नयन, टूल किट प्रोत्साहन, ऋण सहायता, डिजिटल लेन देन के लिए प्रोत्साहन, विपणन समर्थन। पात्रता क्या होगी? न्यूनतम आयु अठारह वर्षों, लाभ परिवार के केवल एक ही मेंबर तक सीमित रहेगा, हाथों और औजारों से काम करने वाला कारीगर या शिल्पकला। नेक्स्ट है अफस्पा 1958, सशस्त्र बल विशेष अधिकार अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन। ये अधिनियम अरुणाचल, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा के अशांत क्षेत्रों में सशस्त्र बलों को विशेष पावर देता है। कहाँ कहाँ? अरुणाचल, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा। इसके प्रावधान क्या होते हैं? बिना वारंट के संदिग्ध लोगों को गिरफ्तार करना, कानून के अनुसार किसी व्यक्ति पर गोली चलाना या बल प्रयोग करना, किसी भी ऐसी संरचना को नष्ट कर दें जिसमें हथियारों के भंडार का आश्रय होने का संदेह हो या जहां से हमले किए जाने की संभावना भी बन रही हो। इसमें साक्ष्य के, साक्ष्य लिए बिना भी वारंट से तलाशी हो सकती है। अफस्पा अभियोजन या कार्रवाई पर रोक लगाता है। अधिनियम के तहत शक्तियों का प्रयोग करते समय की गई कार्रवाई के लिए कर्मियों के खिलाफ केंद्र की मंजूरी छोड़कर। सिफारिशें न्यायमूर्ति पीवी जीवन रेड्डी समिति से निरस्त करने की सिफारिश की थी। द्वितीय एआरसी की पांचवी रिपोर्ट ने भी इसे निरस्त करने की सिफारिश की थी। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 अभी जारी किया गया। क्लीन एयर सर्वे 2023 में क्या था? पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय की पहल थी। थीम थी स्वच्छ वायु के लिए एक साथ। उद्देश्य था समाज के सभी वर्गों के बीच जागरूकता पैदा करना, नागरिकों को स्वस्थ प्रभावों के बारे में सूचित करना, एनसीएपी के लिए सभी के लिए स्वच्छ वायु के लक्ष्य को प्राप्त करना। एक सौ इकतीस शहरों को तीन समूह में वर्गीकृत किया गया। फर्स्ट जो शहर है इंदौर मिलियन प्लस वाले में, सेकंड में जो अमरावती था तीन से दस लाख वालों में, और फर्स्ट रहा परवाणु तीन लाख से भी कम। तो पहले मतलब जो फर्स्ट सिटी मिलियन प्लस वाले में इंदौर नंबर एक पे रहा, जो तीन से दस लाख वालों अमरावती, और तीन लाख से कम वाले में परवाणु। मूल्यांकन कुछ मानदंड थे, वाहन उत्सर्जन, सड़क की धूल, बायोमास के नगर पालिका ठोस अपशिष्ट जलाना आदि। अगला है डिजिटल व्यक्तिगत डेटा संरक्षण अधिनियम 2023 अभी पास हुआ। क्या है? भारत में वस्तुओं व सेवाओं की पेशकश करते समय भारत के भीतर और भारत के बाहर भी डिजिटल व्यक्तिगत डेटा के प्रसंस्करण लागू होगा। भारतीय डेटा संरक्षण बोर्ड की स्थापना की जाएगी। व्यक्तिगत डेटा को व्यक्तिगत सहमति पर केवल वैध उद्देश्य के लिए ही संसाधित किया जा सकता है, लेकिन वैध उपयोग के लिए छूट दी गई है। अधिनियम व्यक्तियों की जान की जानकारी प्राप्त करने, सुधार और मिटाने और शिकायत निवारण के लिए अधिकार सहित कुछ अधिकार प्रदान करता है। डेटा सुरक्षा के सत्रह सिद्धांतों की रूपरेखा गठित की गई है। के एस पुट्टास्वामी केस दो हज़ार सत्रह सुप्रीम कोर्ट ने निजता को मौलिक अधिकार माना था, उसके तहत है ना, के एस पुट्टास्वामी केस में राइट टू प्राइवेसी को फंडामेंटल राइट्स माना था। न्यायमूर्ति श्री कृष्णा समिति ने भी इस अधिनियम का प्रारंभिक मसौदा प्रस्तावित किया था। तो ये एक बहुत ज़रूरी भी है, क्योंकि लगातार आप जिस एज में रह रहे हैं, जिस युग में जी रहे हैं, उसमें प्राइवेसी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मोबाइल आपकी हर एक एक्टिविटी को हर एक ऐप ले जाते हैं। विभिन्न कानूनों में सुधार हुए। भारतीय न्याय संहिता 2023 भारतीय दंड संहिता अठारह सौ साठ का स्थान लेगा। राजद्रोह, आतंकवाद और संगठित अपराध की नई परिभाषा होगी। माम लिंचिंग के लिए अलग से दंड निर्धारित किया जाएगा। अठारह साल से कम उम्र की महिलाओं से सामूहिक बलात्कार के लिए मौत की सजा, इससे पहले बारह वर्ष का था। शादी के झूठे वादों पर यौन संबंध बनाने पर दंड का प्रावधान। भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023, दंड प्रक्रिया संहिता सीआरपीसी सी सीआरपीसी का स्थान लेगा 1973 का। कम से कम सात साल की सजा के लिए फोरेंसिक जांच अनिवार्य की जाएगी। विभिन्न प्रक्रियाओं के लिए समय सीमा तय की जाएगी। घोषित अपराधी की अनुपस्थिति में मुकदमे का संचालन और निर्णय की घोषणा भी होगी। सभी परीक्षण, पूछताछ, कार्रवाई इलेक्ट्रॉनिक मोड में आयोजित किए जा सकेंगे। कम से कम एक सब इंस्पेक्टर के अनुरोध पर आरोपी की मेडिकल जांच। सीआरपीसी पहली बार अठारह सौ बयासी में हुआ, बाद में उन्नीस सौ अठारह सौ अट्ठानवे, फिर उन्नीस सौ तेईस, फिर पचपन और उन्नीस सौ तिहत्तर में। भारतीय साक्ष्य विधेयक इंडियन प्रूफ एक्ट 2023, ये भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर का स्थान लेगा। इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटल रिकॉर्ड का कानूनी प्रभाव कागजी रिकॉर्ड के समान ही होगा। इलेक्ट्रॉनिक रूप में दिए किसी भी जानकारी को मौखिक साक्ष्य माना जाएगा। एक ही अपराध के लिए एक से अधिक व्यक्तियों पर मुकदमा चलाया जाएगा। डीएनए साक्ष्य की स्वीकार्यता के लिए विशेष प्रावधान। नेक्स्ट जो बहुत महत्वपूर्ण है, मुख्य चुनाव आयुक्त सीईसी और अन्य चुनाव आयुक्त ईसी की नियुक्ति, सेवा की शर्तें और कार्यालय की अवधि विधेयक 2023। चुनाव आयोग चुनाव आयुक्तों की सेवा की शर्तें और व्यवसाय का संचालन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे की जगह लेगा। सीईसी और ईसी की नियुक्ति चयन समिति द्वारा की जाएगी। चयन समिति में कौन कौन होगा? प्रधानमंत्री, लोकसभा विपक्ष के नेता, प्रधानमंत्री नामित द्वारा एक केंद्रीय कैबिनेट मंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। कैबिनेट सचिव की अध्यक्षता वाली एक खोज समिति चयन समिति के नामों का एक पैनल प्रस्तावित करेगी। सीईसी और ईसी का वेतन और सेवा शर्तें कैबिनेट सचिव के बराबर होंगे। पहले एक सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के बराबर थी। है समिति में कौन कौन होगा? प्रधानमंत्री, लोकसभा विपक्ष का नेता और प्रधानमंत्री नामित एक केंद्रीय कैबिनेट मंत्री। इससे पहले याद रखिए, अनूप बर्नवाल बनाम यूआई मामले में सुप्रीम कोर्ट ने घोषणा की थी कि राष्ट्रपति ईसी और सीसी की नियुक्त सलाह समिति के परामर्श करेंगे, प्रधानमंत्री, लोकसभा विपक्ष नेता और भारत के मुख्य न्यायाधीश शामिल होंगे, बट मुख्य न्यायाधीश वाला कॉलम हटा दिया गया है। नेक्स्ट है, कंपनी की तीन अलग अलग श्रेणियां होती हैं।
जो केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम होते हैं, महारत्न, नवरत्न और मिनी रत्न। वर्तमान में तेरह महारत्न कंपनियां हैं। तेरहवां महारत्न कंपनी कौन बनी? ऑयल इंडिया लिमिटेड। कौन बनी? Oil India limited. नवंबर 2023 तक भारत में सोलह नवरत्न कंपनियां हैं और सोलहवीं नवरत्न company R I T S limited है। तेरह महारत्न है, सोलह नवरत्न है। महारत्न के मापदंड क्या क्या है? नवरत्न का दर्जा प्राप्त हो, भारतीय स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध हो, तीन साल का औसत सालाना टर्नओवर पच्चीस हजार करोड़ होना चाहिए। तीन साल का जो औसत सालाना टर्नओवर कितना हो? पच्चीस हजार करोड़ होना चाहिए। तीन साल के औसत वार्षिक नेटवर्थ नेटवर्थ पंद्रह हजार करोड़ होना चाहिए। कर पश्चात औसत वार्षिक शुद्ध लाभ पाँच हजार करोड़ से अधिक हो, महत्वपूर्ण वैश्विक उपस्थित होना चाहिए। नवरत्न क्या है? मिनी रत्न एक अनुसूची ए का दर्जा प्राप्त हो, पिछले पाँच वर्षों में तीन वर्षों में रेटिंग अच्छी या उत्कृष्ट हो, छह प्रदर्शन संकेतों पर साठ या उससे अधिक का समग्र स्कोर हो। बहुत ही महत्वपूर्ण Current Affairs हम लोग कर रहे हैं और इसको बार बार सुनते रहिए, रिवाइज करते रहिए, आप निश्चित सफल हो जाएंगे। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करते रहिए ताकि कोई भी जानकारी आपको तुरंत मिले। State of India's world's report 2023 भारतीय वन्यजीव संस्थान डब्ल्यू आई आई और भारतीय प्राणी सर्वेक्षण द्वारा संयुक्त रूप से जारी की गई। पक्षी प्रजातियों की समृद्धि कम हो गई है। लंबी दूरी के प्रवास में पचास परसेंट की अधिक गिरावट आई है। लुप्त प्राय कौन कौन हो जा रहे हैं? Indian screamer, black bellied tern लुप्त प्राय हो रहे हैं। गंभीर रूप से लुप्त प्राय कौन हो रहे हैं? Great India bustard, Bengal florican और बेयर पोचार्ड। भारतीय मोर, एशियाई कोयल, राग कबूतर आदि प्रजातियां बढ़ी हैं, है ना। तो ये सब बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट हैं हमारे जो मतलब बनेंगे। चलिए एक और देखते हैं जो बहुत महत्वपूर्ण है। समान नागरिक संहिता चर्चा में है। हाल ही में भारत के बाईसवें विधि आयोग ने समान नागरिक संहिता का सुझाव दिया है। यूसीसी यूनिफॉर्म सिविल कोड में क्या विवाह, तलाक, विरासत, गोद लेने और उत्तराधिकार से संबंधित सभी धार्मिक समुदायों के मामले लागू होते हैं। पुर्तगाली नागरिक संहिता अठारह सौ सड़सठ के रूप में यूसीसी का प्लान करने वाला गोवा एकमात्र भारत का राज्य है जहां पर यूसीसी लागू गोवा। इसे राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों आर्टिकल 44 में अनुच्छेद 44 में एक समान नागरिक संहिता का संवैधानिक अधिकार प्राप्त है। लेक्स लेखी रिपोर्ट अठारह सौ चालीस में सिफारिश की गई थी कि मुसलमानों और हिंदुओं को व्यक्तिगत कानूनों को संहिताबद्ध नहीं किया जाना चाहिए। बी एन राव समिति ने एक संहिताबद्ध हिंदू कानून की सिफारिश की। नेक्स्ट है काला सागर अनाज डील। रूस हाल ही में संयुक्त राष्ट्र और तुर्की की मध्यस्थता में रूस और यूक्रेन के बीच हस्तांतरित काला सागर लाभ समझौते से पीछे हट गया है। ये पहला काला सागर ओडिशा ओडिशा चोर्नोमर्स्क, यूजनी, पेवडेरी में तीन प्रमुख यूक्रेनी बंदरगाहों से वाणिज्यिक भोजन और उर्वरकों की अनुमति देती है। ये सौदा एक सौ बीस दिनों के अवधि के लिए स्थगित किया गया, लेकिन चीन इससे पीछे हट गया है। नेक्स्ट एक महत्वपूर्ण और है राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक M P I multi poverty इंडेक्स। एमपीआई के लिए नोडल एजेंसी कौन है? नीति आयोग। कौन है? नीति आयोग ने हाल ही में राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक एमपीआई का दूसरा संस्करण जारी किया। ये राष्ट्र ये रिपोर्ट राष्ट्रीय पारिवारिक स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2019-21 के आधार पर तैयार की गई। इसमें तीन चीज़ शामिल होती हैं, स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर। क्या क्या होता है? अभी हाल ही में जो कल उत्तराखंड aro aro का प्री में पूछा गया था कि एमपीआई में शामिल क्या क्या नहीं होता, तो क्या क्या शामिल है उसमें प्रति व्यक्ति जो पर कैपिटा इनकम वो शामिल नहीं थी। शामिल क्या क्या है? स्वास्थ्य शामिल होता है, हेल्थ, एजुकेशन और जीवन स्तर। स्वास्थ्य, शिक्षा, जीवन स्तर, ये तीन शामिल होते हैं। तो गरीबी की कुल संख्या अनुपात में भारी गिरावट आई है। 2015-16 में जो चौबीस दशमलव पचासी था उससे घटकर कितना हो गया है? 2019-21 में चौदह दशमलव नौ छः परसेंट गरीबी हो गई। यानी कि एमपीआई जो लगभग 25 परसेंट थी दो हज़ार पंद्रह सोलह में चौबीस दशमलव पचासी परसेंट थी, वो घट करके दो हज़ार उन्नीस इक्कीस में कितनी हो गई? Fourteen point nine six percent हो गई है। रिपोर्ट की मुख्य बातें क्या हैं कि 2015-16 से 2019-21 के बीच साढ़े तेरह करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से बाहर निकले। कितने? साढ़े तेरह करोड़ लोग, लगभग पाँच सालों के बीच में। ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी में बत्तीस दशमलव पाँच नौ परसेंट से उन्नीस दशमलव दो आठ परसेंट की गिरावट आई। बत्तीस दशमलव पाँच नौ थी एम पी आई, घट के कितनी हो गई? नाइनटीन पॉइंट टू एट, जबकि शहरी गरीबी एट पॉइंट सिक्स फाइव से घटकर फाइव पॉइंट टू सेवन की गिरावट आई। यानी शहर में देखा तो कम आई, आठ दशमलव छः पाँच प्रतिशत थे, पाँच दशमलव दो सात प्रतिशत गिरावट आई। दो हज़ार पंद्रह सोलह से दो हज़ार उन्नीस इक्कीस के बीच गरीबी की तीव्रता सैंतालीस परसेंट घटकर कितनी हो गई? चवालीस परसेंट हो गई। एम पी आई मूल्य में सुधार हुआ। दो हज़ार पंद्रह सोलह के zero point one seven seven से दो हज़ार उन्नीस बीस में कितना हो गया? Zero point zero six six हो गया। सभी बारह संकेतों में उल्लेखनीय कमी देखी गई। राज्यों का प्रदर्शन क्या रहा? बहुआयामी गरीबी वाली जनसंख्या का उच्चतम हिस्सा कहाँ पर है? सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? बिहार, झारखंड, यूपी, मेघालय, एमपी। सबसे ज़्यादा बहुआयामी गरीबी वाले लोग कहाँ पर है? पहले बिहार में है, फिर झारखंड, फिर यूपी, फिर मेघालय, फिर एमपी। बहुआयामी गरीबी के अनुपात में सबसे तेज कमी किसने की है? तो यूपी ने, फिर बिहार ने, फिर एमपी ने, फिर ओडिशा ने, राजस्थान ने। सबसे तेज कमी कहाँ पर भी? यूपी में भी। और सबसे ज़्यादा बहुआयामी गरीबी वाले लोग कहाँ हैं? बिहार में। और सबसे कम कहाँ पर थे? केरल। केरल में सबसे कम, केरल में। बिहार में पूर्ण अवधि में एमपीआई मूल्य में सबसे तेज कमी देखी गई। उत्पादन से जुड़े प्रोत्साहन पीएलआई स्कीम 2.0 इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय एमआईईटीबी द्वारा अनुमोदित। पीएमआई का लक्ष्य घरेलू विनिर्माण को वैश्विक स्तर पर प्रतिस्पर्धी बनाना। चौदह विनिर्माण क्षेत्र जैसे चिकित्सा उपकरण, खाद्य उत्पाद, कपड़ा उत्पाद आदि में उपलब्ध है। आईटी हार्डवेयर के लिए पीएलआई 2.0 लक्ष्य खंड में शामिल है laptop, tablet, all in one PC, server और भारत में अल्ट्रा स्मॉल फॉर्म फैक्टर निर्माण। शुद्ध बिक्रीशील बिक्री पर लगभग पाँच प्रतिशत प्रोत्साहन है और सचिवों का अधिकार प्राप्त समूह योजना निगरानी करेगा। प्रोत्साहन अवधि कितनी है? छः वर्ष।
ई अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2023 पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने इस नियम को अधिसूचित किया। एक अप्रैल 2023 से लागू हुआ। सभी निर्माताओं, उत्पादकों, रिसाइकलर्स, रिफर्स द्वारा विकसित पोर्टल पर पंजीकरण करना होगा। ईपीआर प्रमाण पत्र का निर्माण और लेन देन की पीढ़ियों और लेन देन के लिए प्रावधान पेश किए गए हैं। कार्यान्वयन की निगरानी के लिए संचालन समिति का गठन किया जाएगा। इस संशोधन के तहत solar panel, sol solar photovoltaic cell panel में कैडमियम और सीसा तथा चिकित्सा उपकरणों प्रयोग होने वाले सीसा को छूट प्रदान किया गया है। याद रखें इस बात को। तो लगातार हम इसी तरह करते रहेंगे। आप चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज है, लगभग पूरा कंप्लीट ईयर आपका Current Affairs कराया जाएगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।